लेक्चरर के मेरे सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों दोस्तों आप जानते हैं कि अभी चैनल पे पोल चल रहा है सभी सब्जेक्ट का, और कुछ साथी अभी कट ऑफ वीडियो बनाने के लिए कह रहे हैं। तो दोस्तों मैं उनसे कहना चाहता हूं कि अभी उस अनुपात में लोगों ने अपने मार्क्स यहां पर शेयर नहीं करे हैं। कुछ सब्जेक्ट में तो पाँच या दस लोगों ने अपने मार्क्स शेयर करे हैं। खासकर अगर हम देखें मैथ्स हो गया, संस्कृत हो गया, या कई सारे सब्जेक्ट हैं जिनमें बहुत कम लोगों ने अभी अपने मार्क्स शेयर करे हैं। तो एक बार कुछ समय गुजर जाए, थोड़ा लोग अपने मार्क्स यहाँ पे शेयर करें, और आप लोग भी अगर आपके पहचान में कोई हैं उन्हें चाहे वीडियो का लिंक शेयर करें। जैसे ही एक सही अनुपात में सब्जेक्ट्स में कमेंट्स होते हैं दोस्तों, उसके बाद सीधे कट ऑफ वीडियो बनाई जाएगी। उसमें कुछ समय तो लगेगा, कुछ दिन लगेंगे, क्योंकि अभी कई लोग तो ऐसे हैं जिन्होंने आंसर की ही नहीं देखी है। और मैं उन लोगों से खासकर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर कोई लोग यहाँ पर अपने फेक मार्क्स डाल रहे हैं तो दोस्तों मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है कि ऐसा मत करिए, ना तो इससे आपका फ़ायदा होगा ना किसी और का फ़ायदा होगा। और देखिए सभी लोग यहाँ पे टैलेंटेड हैं, सब जानते हैं कि किसी सब्जेक्ट में कितने मार्क्स आ सकते हैं किसी के। तो प्लीज़ अगर कोई भी फेक मार्क्स डाल रहे हैं तो प्लीज़ ऐसा मत करिएगा, क्योंकि इससे आपका ही नहीं सबका नुकसान होता है। और दोस्तों ये वीडियो बनाने का जो खास मोटिव है, क्योंकि मैंने देखा है दोस्तों जो पोल वाला वीडियो है उसमें ज़्यादातर जो बातें हो रही हैं वो ऑब्जेक्शन क्वेश्चन से संबंधित हो रही हैं, लेकिन आप लोग जो आपकी वहाँ पर जो चर्चा है ऑब्जेक्शन क्वेश्चन की यहाँ पे कर लीजिए दोस्तों। वहाँ पे केवल मार्क्स हों लोगों के तो बहुत अच्छी बात होगी, जिससे आप लोगों को भी आगे को समझने में बहुत आसानी होगी। यहाँ पर आप लोग ऑब्जेक्शन क्वेश्चन की बात करिए जल्दी से। और दोस्तों आप समय ज़्यादा नहीं है तो ऑब्जेक्शन क्वेश्चन जल्दी से लगा लीजिए। और जो साथी पूछ रहे थे कि री आंसर की आएगी, तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। अगर आयोग री आंसर की अभी देना चाहता, उसकी ऐसी मंशा होती, तो वो ऑब्जेक्शन लगाने का या जो पचास रुपये उसने रूल रखा है पर क्वेश्चन का, ये वाला रूल ही नहीं रखता दोस्तों। अभी कोई भी री आंसर की नहीं आएगी दोस्तों। आप लोगों को जिस क्वेश्चन में लगता है ऑब्जेक्शन लगाइए। और मैं तो कहता हूं दोस्तों, नहीं तो आप क्या कर लीजिए, यहाँ पर अपनी बातें कीजिए, ग्रुप बना लीजिए। और हो सकता है अगर आपके छोटे-छोटे ग्रुप बन जाते हैं तो एक क्वेश्चन किसी को दे दिया, एक क्वेश्चन किसी को दे दिया, क्योंकि उन्हें ढूंढना भी पड़ेगा उनका सोर्स। और इस हिसाब से भी आप लोग ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं दोस्तों। अपने छोटे-छोटे ग्रुप बना लीजिए और जो क्वेश्चन जो ढूंढ सकता है उसका काम उन्हें दे दीजिए। मार्क्स मिलने का बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं दोस्तों। और मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा, अगर कोई भी अभ्यर्थी, कोई भी साथी आर्थिक कारणों से ऑब्जेक्शन लगाने में समर्थ नहीं सोच रहे हैं खुद को, क्योंकि दोस्तों स्टूडेंट लाइफ में ये दिक्कतें हो सकती हैं, तो दोस्तों चैनल के अबाउट में मेरी इंस्टाग्राम आईडी का लिंक है। अगर कोई भी मेरे ऐसे साथी हैं जो आर्थिक कारणों से ऑब्जेक्शन नहीं लगा पा रहे हैं, आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पे पर्सनल मैसेज कीजिए, मैं आपकी पूरी मदद करूंगा दोस्तों। कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि ऑब्जेक्शन लगाने से केवल उसी का फ़ायदा होता है जो ऑब्जेक्शन लगाता है, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। अगर क्वेश्चन आपसे भी संबंधित होगा तो आपका भी फ़ायदा होगा।
और कुछ लोग कह रहे थे कि अगर जो ऑब्जेक्शन लगाता है तो मार्क्स तो सभी के बढ़ जाएंगे, तो ऐसा भी नहीं है दोस्तों। अगर आपने क्वेश्चन अटैम्प्ट ही ना करा हो तो बहुत सारे इसमें फैक्टर होते हैं दोस्तों। आप लोग कहेंगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में बताऊंगा। अभी हम बात करते हैं दोस्तों जो आयोग का ऑब्जेक्शन लगाने का जो फॉर्मेट है उसके हिसाब में। यहाँ पे आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए और जो आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आप जाइएगा, उसे डेस्कटॉप मोड पे कर लीजिएगा। अगर आप मोबाइल से जाते हैं तो डेस्कटॉप साइट पे कर लीजिएगा। उसके बाद टॉप में ही आंसर की करके एक टैब है, उस टैब को आप क्लिक करेंगे तो उसको उसके अंदर आपको मिलेगा ऑब्जेक्शन फॉर्मेट, ठीक है दोस्तों। तो उसे आप डाउनलोड कर लीजिएगा और चाहें तो आप सीधे इसे यहीं पर से भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या पढ़ भी सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर यही बताया गया है कि जैसे आप जो ऑब्जेक्शन लगाएंगे कैसे लगाएंगे, ए बी सी डी आपके सेट होंगे, उसमें आपको यहाँ पे बताया है कि क्वेश्चन आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो मेन है दोस्तों कि आपको जो सोर्स है सोर्स देना पड़ेगा। अब कुछ लोग परेशान हैं कि सोर्स कहाँ से दें, क्योंकि कई चीज़ें तो ऐसी हैं जिनका सोर्स ही कुछ नहीं है। तो दोस्तों खासकर आप ये ढूंढिए कि अगर एन सी ई आर टी से आपको सोर्स मिल जाता है तो वहाँ से सोर्स दीजिए, और जो रिनोवेट राइटर हैं अगर उनका सोर्स मिल जाता है तो वो भी चलेगा दोस्तों। लेकिन बिल्कुल दिक्कतें हैं, कई चीज़ों का बिल्कुल सोर्स मिलना बहुत मुश्किल है। और ये जब सोर्स यहाँ पे ऑब्जेक्शन फॉर्मेट कहता है, ये सोर्स का जब पीडीएफ आप उन्हें भेजेंगे, अपलोड करेंगे, उसके बाद पचास रुपये आपको पर क्वेश्चन के हिसाब से फ़ी देनी पड़ेगी। आयोग ने इसलिए रखा है वैसे दोस्तों कि लोग फालतू के ऑब्जेक्शन ना लगाएं, आयोग की ये सोच है। लेकिन आयोग को ये समझ नहीं आता है कि जो भी बच्चा यहाँ पर ऑब्जेक्शन लगा रहा है वो फालतू कैसे हो सकता है। जब वो आपका ukpsc का एग्ज़ाम दे रहा है तो वो फालतू कैसे होगा यार, उसके पास इतना टाइम तो होगा नहीं, वो पढ़ने वाला ज़रूर होगा। तो आयोग को इस विषय पर मंथन करना चाहिए दोस्तों। पचास रुपये बहुत ज़्यादा है और ऐसा रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैंने बताया है कि अगर कोई भी साथी आर्थिक कारणों से नहीं लगा रहे हैं ऑब्जेक्शन तो मुझे सीधे पर्सनल मैसेज कीजिए, मैं आपकी पूरी मदद करूंगा दोस्तों। लेकिन ऑब्जेक्शन ज़रूर लगाइए, क्योंकि यही एक रास्ता है जो आयोग ने गलती करी है, जो क्वेश्चन के आंसर गलत बताए हैं, उसमें अपने मार्क्स लेने का दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों ये भी कहा गया है कि एक बार जब आप सबमिट कर देंगे, आपने पैसे जमा कर दिए, तो उसके बाद फिर वो उसमें कोई चेंजेस नहीं होंगे। ये नहीं होगा कि आपने क्वेश्चन दूसरा चुना था, अब आप चाह रहे हैं कि कोई दूसरा क्वेश्चन कर लूँ, तो ऐसा नहीं होगा। सबमिट हो गया तो हो गया दोस्तों एक बार, ठीक है। और यहाँ पे आप चर्चा कीजिए ऑब्जेक्शन क्वेश्चन की दोस्तों। और जो पोल चल रहा है वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सब लोग अपने मार्क्स कमेंट करें, आप लोग लिंक शेयर करें अपने साथियों को भी। ओके दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.